हे गाईज, जैसे के अब सब जानते हैं कि यार, तारक मतव शौ में जो दय खा गैरेक्टर تھा, उसने तारक मतव शो काफी साल पहले ही छोड़ दिया है, मतलब दो साल हो चुकिए है, दो साल से स्ही जादा हो चुकिया है, तारक मतव शो को छोड़े हुए दिशावकानी के द पता हो, मतलब आपको बहुत ही कम लोगों को पता होगा इसके बारे में, तो गैस इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, कि दिशावकानी ने ऐसी कौन सी पांच बॉलिवूड फिल्म है जिन में काम किया है, और वो भी काफी बड़ी-बड़ी बॉलिवूड फिल्म है उनके बारे में हम बात करने वाले हैं, तो यह वीडियो दोस्तो पूरी आखिर तक देखेगा, अगर आप जानना जाते हैं, कि दिशावकानी यानि के दया भावी ने, तारिक मदशो की दया भावी ने किन-किन बॉलिवूड फिल्मों में काम किया है, तो यहाँ पर सबसे फोटो में भी देख सकते हो, एश्वर राय के साथ ही है, दूसरी फिल्म है, दोस्तो मंगल पांडे दर राइजिंग, आमिर खान की मंगल पांडे फिल्म आपको पकी बात है, याद होगी ही, लेकिन दोस्तो दिशावकानी का रोल किसी को भी याद नहीं होगा, तो इस फि ल्यांका चोपड़ा और हर्मन बावेजा की ये फिल्म आप में से बहुत लोगों को याद होगी, हाला कि बॉक्स ओफिस पर ये फिल्म इतना अच्छा कमाल नहीं कर पाई थी, और दोस्तो ये बात तो शायद ही किसी को पता होगी, कि दिशावकानी ने इस फिल्म में एक पॉपिलर है शारू खान का, तो गाईस दिशावकानी ने इस फिल्म में एक सखी का रोल प्ले किया था, पाँचवी फिल्म है दोस्तो सी कमपनी, I think सी कमपनी फिल्म जिनों ने भी देखी होगी और उनों ने मतलब थोड़ा सा भी ध्यान दिया होगा, तो इस फिल्म में दोस्तो दिशावकानी जो है वो एक वीड़ो का रोल प्ले करती हैं, और I think सी कमपनी में तो ज़्यादा तर लोगों ने इस बात पर ध्यान दिया ही होगा, कि उसमें दिशावकानी भी है, यानि कि दया भावी भी है, तारक मैं तो शोकी, तो गाईस ये है पाँच इसी ब पोलिवूट टुक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी तरह की वीडियो के लिए नीजे ही लाल कलर का सब्सक्राइब गावट एना उसके साथ है, बेल आइकन दोनों को ज़रूर पैस कर देना ताकि आप आने वाली वीडियो मिस्स ना अगर पहें, फिलहाल दोस्त इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में